To BEAT THE STREET. मैं हूं सीए सुदर्शन भंडारी और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Reliance FUTURE DEAL के बारे में। इस वीडियो में हम अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देखने वाले हैं जो कि अभी लेटेस्ट आया Reliance इंडस्ट्रीज़ की तरफ से। यहाँ पे Reliance इंडस्ट्रीज़ ने डील को कैंसिल कर दिया है। तो इस वीडियो में अपन जानेंगे अब शेयर होल्डर्स और कंपनी के साथ, Future Group के साथ आगे क्या होगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स है जो ट्रैक कर सकते हैं, या फिर शेयर होल्डर्स को क्या करना चाहिए और यहाँ पे अब आपको क्यों यहाँ से कंपनी से बाहर हो जाना चाहिए, नहीं तो you will lose everything. ठीक है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को एक ऑटोमेटेड न्यूज़ फीड के बारे में बताना चाहूँगा जो कि हम लोग Telegram पे ऑपरेट करते हैं। It's an automated news feed जो कि इंडिया में पहली बार है। सभी तरह की न्यूज़ सभी बड़े सोर्सेज से, सभी important updates, management con call, brokerage reports वगैरह, जितनी भी इंपॉर्टेंट एनालिसिस वगैरह होते हैं सब हम लोग यहाँ पे आपके लिए एक साथ एक जगह पे लेके आते हैं। भले कोई भी स्टॉक हो या कोई भी मार्केट रिलेटेड हो, तो everything you will get here. ठीक है, तो ये आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी 7700 लोग यहाँ पे ज्वाइन कर चुके हैं। आपको कुछ नहीं करना है, BEAT THE STREET सर्च करना है Telegram पे, नहीं तो आप लिंक इन डिस्क्रिप्शन के थ्रू भी जा सकते हैं। Coming back to the, uh, topic of Future Group, so we were already saying about that the Future Group will turn into an M- NPA and it will lose, uh, just become another DHFL and Sintex story. Okay, so हम लोग ने लास्ट वीडियो जो हम लोग ने एक महीने पहले बनाया था तो उसमें हम लोग ने एक अपडेट दिया था कि कैसे मुकेश अंबानी ने बेसिकली Future Group का स्टोर्स का यहाँ पे टेक ओवर किया and the company is now hollowing, मतलब अब कंपनी में कुछ बचा नहीं है। ठीक है, तो उस तरीके का इम्पैक्ट आया था। तो वो सारी चीज़ें आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा आई बटन दबा के Reliance ने बेसिकली इस डील से कैसे अपना पैसा बनाया या फिर कैसे बिजनेस गेन किया। So we have written a long thread on it. ठीक है, हम लोग लगातार सारे इवेंट्स बेसिकली कवर करते हैं और हर, हर मैसेज में एक ही बात बोली है, avoid Future Group companies, avoid avoid avoid. ठीक है, सो अब फाइनली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट ये आ गया है कि यहाँ पे Future Group वाली जो डील है वो Reliance इंडस्ट्रीज़ ने कैंसिल कर दी है। ठीक है, अब ये बेसिकली क्यों हुआ है, क्योंकि कल यहाँ पे लेंडर्स ने जब वोट किया था तो लेंडर्स ने बेसिकली यहाँ पे इसके अगेंस्ट में वोट कर दिया था, डील के अगेंस्ट में। तो लेंडर्स ने यहाँ पे जैसे ही डील के अगेंस्ट में वोट किया, मतलब अब यहाँ पे डील नहीं हो सकती, because पहले लेंडर का वोटिंग अप्रूवल ज़रूरी होता है। अब यहाँ पे शेयर होल्डर की वोटिंग हो या ना हो, कोई भी फेवर में आए या ना आए, that's an important, not an important thing, but अब लेंडर्स ने पूरी डील को रिजेक्ट कर दिया है। समझते हैं लेंडर ने इस डील को अभी क्यों यहाँ पे रिजेक्ट किया है, वाई। पहली बात तो ये है कि यहाँ पे मुकेश अंबानी को एक यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन प्लान देना था, जो कि इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार डिस्ट्रीब्यूशन प्लान वो है कि बेसिकली किस लेंडर को कितना पैसा मिलेगा।
वो Reliance इंडस्ट्रीज़ ने नहीं भेजा, ठीक है। तो they were lenders were unclear about कि उनको पैसा कैसे बंटने वाला है लोन का, ठीक है। वो अपन समझेंगे कि यहाँ पे लोन और वो सब चीज़ें क्या होती है। बट दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ वो थी कि यहाँ पे जो Future Group के जो स्टोर्स Reliance ने टेक ओवर कर लिए थे, तो उस पर भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था कि उसका क्या होगा, वो कैसे बेसिकली ले चुका है, Future Group का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और क्योंकि वो जो बेसिकली स्टोर्स थे वो लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट यहाँ पे Reliance के फॉर्म करते थे, तो वो बेसिकली पूरा का पूरा साठ परसेंट बिजनेस यहाँ पे ले चुके थे। So these two concerns were there for lenders and they rejected the deal now. अब इसमें आगे क्या हुआ है, तो बेसिकली बैंक ऑफ इंडिया ने लास्ट वीक एक यहाँ पे एक्शन लिया था कि इसको इंसॉल्वेंट डिक्लेयर करवा दिया है। insolvency डिक्लेयर करने के लिए बेसिकली एप्लीकेशन एनसीएलटी में फाइल कर दी है। अब insolvency में अगर बैंक कंपनी चली जाती है तो क्या इंपैक्ट होता है, तो बेसिकली अब यहाँ पे नया ओनर आएगा, उसकी बिडिंग वगैरह होगी, ठीक है, और वो सारी चीज़ें होगी और वो बेसिकली लेंडर को पैसा देगा। इस पूरे ट्रांजैक्शन में कभी भी शेयर होल्डर्स गेन नहीं करते। मैं आपको बार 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 हर बैंकरप्ट कंपनी के एनालिसिस में हम लोग एक ही चीज़ बोलते हैं कि ये कभी नहीं पॉसिबल है कि कोई भी बैंकरप्ट कंपनी में, इट्स ओनली आई थिंक एक शायद एक ही केस है, शायद कोई एक इस्पात कम, एक स्टील कंपनी का था जहाँ पे बेसिकली शेयर होल्डर्स को गेन हुआ था। बाकी जितने भी इंडिया में पैन अभी तक बैंकरप्ट कंपनीज के रिजोल्यूशन हुए हैं, कोई भी शेयर होल्डर को गेन नहीं हुआ है। I tell you very important thing कि ये कैसे काम करता है, जो एक बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है लेकिन लोगों को नहीं समझता है, and they buy bankrupt companies and get into it, just like Sintex या फिर डी एच एफ एल या फिर वीडियोकॉन। देखो Future Group का लोन अभी कितने करोड़ का है, तीस हज़ार करोड़ का, ठीक है। तो तीस हज़ार करोड़ का इनका लोन है। Reliance इनको कितने रुपए देने वाला था तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ, चौबीस हज़ार करोड़ रुपए Reliance देने वाला था। तो बेसिकली बचा हुआ जो छः हज़ार करोड़ रुपए था वो यहाँ पे लेंडर्स को कभी मिलेगा ही नहीं, ठीक है। अगर लेंडर्स को कभी पूरा पैसा नहीं मिल रहा है तो शेयर होल्डर्स को कभी भी पूरा पैसा नहीं मिल सकता। शेयर होल्डर्स को पूरा पैसा क्या पैसा ही नहीं मिल सकता, किसी भी चीज़ का वैल्यू नहीं होता। हमेशा प्रेफरेंस दी जाती है पहले लेंडर को, फिर यहाँ पे शेयर होल्डर्स को, इक्विटी शेयर होल्डर्स को सबसे लास्ट में, ठीक है। अब जो नया ओनर आता है, जो मान लीजिए Reliance था, चौबीस हज़ार करोड़ रुपए लेके आता, तो वो पूरी कंपनी का हंड्रेड परसेंट स्टेक होल्ड करता। फॉर एन एग्जाम्पल, मैं आपको जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। तो इसलिए क्या होता है कि जब भी वो है ना हंड्रेड परसेंट कंपनी की इक्विटी लेता ही लेता है, वो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को कभी स्टेक नहीं देगा। क्यों? क्योंकि कंपनी की जो नेटवर्थ है वो नेगेटिव है, कंपनी की पर शेयर पे जो वैल्यू आ रही है वो नेगेटिव है, ठीक है। तो ये सेम इंस्टेंस अभी जेट एयरवेज में होने वाला है, जिसके shares basically kind of delist हो जाएंगे या फिर इक्विटी राइट ऑफ हो जाएगा। किसी के पास भी अगर जेट एयरवेज के शेयर है तो हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन शेयर्स गायब हो जाएंगे। तो उसके बारे में हम लोग हर बार Telegram पे हर हफ्ते एक वार्निंग साइन भी भेजते हैं कि please avoid these kind of companies, ठीक है। तो अगर आपके पास जेट एयरवेज है तो आप अवॉइड कीजिएगा।
तो अब यहाँ पे क्या हो गया, Future Group पे वापस आते हुए अगर अपन देखें तो यहाँ पे Future Group में अब क्या होगा, बेसिकली नया लेंडर आएगा, काइंड ऑफ यहाँ पे ए, नया लेंडर क्या, यहाँ पे नया बिडिंग प्रोसीजर स्टार्ट होगा, ठीक है। अब Reliance तो इंडस्ट्रीज तो बाहर हो गया, तो अब बिडिंग प्रोसीजर में हो सकता है कि यहाँ पे कोई बिडर यहाँ पे बिड करे, बट वो अभी चौबीस हज़ार करोड़ के लिए बिड नहीं करेगा, बिकॉज यहाँ पे ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट स्टोर्स तो चले गए हैं Reliance के पास, तो फिफ्टी सिक्सटी परसेंट बिजनेस ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है। तो हो सकता है कल को मैं यहाँ पे एक और चीज़ बोलूँगा कि अब यहाँ पे कोई नया बिडर आने की बेसिकली संभावना ही बहुत कम हो जाएगी थी। अब क्या हो गया, लोन तो उतने का ही उतना है, लेकिन बिजनेस तो आधा गायब हो चुका है, तीस हज़ार करोड़ का वो जो लोन है। अब अगर कोई कल को कोई नया बिडर आता है, मान लीजिए पंद्रह हज़ार करोड़ भी लेके आता है, ठीक है, तो भी लेंडर का पैसा यहाँ पे फिफ्टी परसेंट नहीं रिकवर होगा और शेयर होल्डर्स का तो बिल्कुल नहीं होगा। तो पूरी की पूरी डील में पहले भी यही था, आज भी यही है कि इस पूरी डील से शेयर होल्डर्स को कोई भी फ़ायदा नहीं है। कहीं पे भी कोई भी आप कॉन्सेप्ट बिठा लें, शेयर होल्डर्स को कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मैं वापस से एक ही चीज़ बार बार बोलूँगा कि avoid these kind of companies. किसी भी मल्टी बैगर रिटर्न्स के लिए आप बिल्कुल सपने अपने ना देखें, एंड अब be think practical and think logically कि ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अभी Future Group के शेयर होल्डर्स को कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। ये बिल्कुल सेम सिनेरियो बन गया है जो डी एच एफ एल और सिंटेक्स वाला है। अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो एक और जो इंपॉर्टेंट चीज़ होगी जिसके कारण लोग बाग ट्रैप होने वाले हैं। दस बीस दिन महीने भर बाद अभी क्या होगा कि बेसिकली एक न्यूज़ आने लग जाएगी कि अमेजॉन में बिड, Reliance में बिड, ठीक है, Reliance बिड कर सकता है आईबीसी के अंदर अभी भी, तो उसके कारण वापस शेयर में सर्किट लगेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ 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 आप उस तरह के ट्रैप में फॉल मत हो जाए हो ही जाइएगा। वैसे भी अब तो लगातार दस पंद्रह दिन तक तो इसमें लोअर सर्किट लगने वाला है because of this deal cancellation वाला न्यूज़, ठीक है। तो बेसिकली आपको मैं सब सिनेरियो समझाना चाह रहा हूँ ताकि आप इस तरह की कंपनीज़ में फॉल ना हो। जो भी कंपनी रिकंस्ट्रक्शन में चली जाती है, आईबीसी वगैरह में चली जाती है, डेट पे डिफ़ॉल्ट कर देती है, उन कंपनियों से दूर रहिए, क्योंकि लैंडर्स हमेशा शेयर होल्डर से पहले आते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर मान लीजिए कि अगर बिडर नहीं आता है, कोई भी कंपनी बिड नहीं करती है, तो क्या होगा, बेसिकली कंपनी को लिक्विडेट कर दिया जाएगा, जिसमें बैंक्स का और नुकसान होगा, ठीक है। तो इस पूरी डील से बेसिकली एक ही कंपनी का फ़ायदा हुआ है, वो है Reliance इंडस्ट्रीज़। नाउ अगर अपन देखें तो Reliance इंडस्ट्रीज़ पे इस डील का कैंसिलेशन का इम्पैक्ट क्या है, तो कोई इम्पैक्ट नेगेटिव नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी उनने फिफ्टी परसेंट बिजनेस तो ले ही लिया और Reliance की जितनी भी ग्रोथ है, अगर आप देखो कि Reliance रिटेल ने बहुत सारे एक्विजिशंस करके अपने बिजनेस को तो लगातार ग्रोथ किया है, तो उन पे इस पूरे Future Group की डील का कोई भी बेसिकली है ना नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, ठीक है। सो कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, बल्कि उनके तो और पैसे बच गए, चौबीस हज़ार करोड़ जो उनको देने पड़ रहे थे वो उन लोग को बेसिकली अब नहीं देने पड़ेंगे, और उनको ऑलरेडी Future Group का फिफ्टी परसेंट बिजनेस तो ऐसे ही मिल गया है। तो it was very very simple but a phenomenal business strategy by the Reliance Industries, और यू कैन इवन से कि it is an hostile take over, ठीक है। तो Reliance इंडस्ट्रीज़ की हमेशा से बेसिकली हिस्ट्री रही है टू डू और eat out the small players. So यहाँ पे एक बेसिकली मैं पूरे वीडियो का कंक्लूजन यही है, अवॉइड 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 और exit the Future Group companies.
नहीं तो आपको D H F L, Sintex या फिर वीडियोकॉन जैसे सिनेरियो देखने को मिलेंगे। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब क्या करना चाहिए या फिर ये सब चीज़ें होने में कितना टाइम लगेगा। देखिए, अभी अभी इसकी आईबीसी में एप्लीकेशन फाइल हुई है, एनसीएलटी एक्सेप्ट करेगा, उसके बाद थोड़ी चीज़ें और चलेगी, तो लगभग आप मान के चलिए छः महीने से एक साल का टाइम पीरियड अभी भी लगेगा इसमें, इसके पूरे रिकवरी प्रोसेस को कंप्लीट होने में, ठीक है। सो डोंट पैनिक कि आप ऐसे मत सोचिए कि दस दिन बाद ही कंपनी बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। बट क्या होगा, थोड़े दिन तक तो अभी इसमें लोअर सर्किट चलेंगे तो हो सकता है एक पैनिक और क्रिएट हो जाए। But at the end of the day you have to sell at the loss, ठीक है। मुझे पता है बहुत सारे लोगों ने ऊपरी भाव में ले रखा है, but you have to sell it at the loss, there is no other way out for this. बाकी आप वेट कर लीजिए कि कल को कुछ वो बिडर विडर की न्यूज़ आ जाती है तो हो सकता है इसमें अपर सर्किट वगैरह लग जाएंगे, ठीक है। वो सब चीज़ों पे हम लोग कभी बात भी नहीं करते हैं बिकॉज एक शॉर्ट टर्म सिनेरियो की यहाँ पे कोई बात ही नहीं है। So better to avoid these kind of companies. And please ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप हमें Twitter पे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा ताकि आपको सभी इंसाइट्स वगैरह, समरी वगैरह मिल जाएगी। बिकॉज हम लोग अगर आप देखोगे तो इसके बारे में लगभग फरवरी से बोल रहे हैं, फरवरी से अगर आप देखोगे, सॉरी जैन से बोल रहे हैं, उसके बाद से Future Group की कंपनीज बहुत ज़्यादा यहाँ पे फॉल देखने को मिला है, ठीक है। तो you can please follow us and on this Twitter, and आप Telegram पे भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा ताकि आपको ऑटोमेटेड न्यूज़ मिलती रहे। ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर शेयर होल्डर को ये बात समझ आ चुके आ सके। At the end we want कि शेयर होल्डर्स का पैसा बच जाए, किसी भी तरह का वापस से इक्विटी डिस्ट्रक्शन वाला सीन ना हो, किसी का पैसा डूबे ना, ठीक है। So please share as much as you can and please subscribe our channel for more actionable insights and detailed videos. Thank you so much.